हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमलता स्वागत करती हूँ आपका myfoodmines में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हमारे गांव के तरीके से ghiya ka raita, जो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है और इस बात की गारंटी है कि बिना सब्जी के आप दो रोटी एक्स्ट्रा ही खा जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने ghiya लिया है और घिये को इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में काट लेना है। आप इसे ग्रेट करके भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसको बड़े बड़े पीसेस में काटा है और फिर इसके बाद इसमें हमें पानी डालकर इसको उबालना है। ghiya को उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगना है, लगता है, बहुत ही जल्दी ये सॉफ्ट हो जाता है। चलिए यहाँ पर हम दही फेंट लेते हैं। ये दही है जो मैंने घर पर ही जमाई थी, ये फ्रेश दही है और इसको हमें अच्छी तरह से फेंट लेना है। मतलब कोई बड़ा पीस ना हो, अच्छी तरह से आप दही को फेंट लीजिए, क्योंकि दही जितने अच्छे से फिटी होगी ना उतना ही रायते में अच्छा टेस्ट आता है। क्योंकि दही के जो बड़े बड़े पीसेस होते हैं ना वो नहीं आते हैं और दही एकदम स्मूथ अच्छी तरह से फिटी होती है। चलिए इसको रख देते हैं साइड पर। अब यहाँ पर हमने लिया है तवा। तवे को गरम कर लेना है अच्छी तरह से और उस पर एक चम्मच डालना है जीरा। और जीरे को जब तक कि थोड़ा ब्राउन कलर ना आ जाए ना, डार्क ब्राउन कलर ना आ जाए, तब तक हमें इसी तरह से उसको हिलाते हुए फ्राई करना है। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको कुक कर लिया है अच्छी तरह से। यहाँ पे हमने इसको भून लेना है बहुत अच्छी तरह से। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है ना। अब यहाँ पर डाल देते हैं हम हींग। वन फोर्थ टी स्पून के करीब हींग डालते हैं। हींग और जीरा दोनों ही डाइजेशन में बहुत बढ़िया होते हैं, जो डाइजेशन में बहुत हेल्प करते हैं। ये देखिए यहाँ पर ना हमें इसको अच्छी तरह से कलर चेंज होने तक हमने इसको भून लिया है। अब हमें इन्हें हटा लेना है और यहाँ से और थोड़ा ठंडा होने देना है और फिर उसके बाद हमें इसे दरदरा कूट लेना है। बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा हमें इसे दरदरा करना है। या तो आप इसको कूट लीजिए या फिर सिंपल एक कटोरी लेके इस तरह से उसको दबा दबा के थोड़ा सा मैश कर लीजिए। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और आप इसको ना स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से दरदरा कूट लिया है। आप इसे स्टोर करके रखिए, जब भी मन हो आपका तो छाय छाछ बनाइए। हमारे यहाँ पर इसको छाय बोलते हैं, दही को फेंटने को छाछ नहीं छाय बोलते हैं। छाय बनाइए और उसमें ये पाउडर डालिए हींग और जीरे का और थोड़ा सा काला नमक। ये तीनों चीज़ें डाइजेशन में बहुत बढ़िया होती हैं। ये देखिए जीरा हमारा तैयार है। यहाँ पर अब हम नमक बना लेते हैं, तैयार कर लेते हैं। यानी कि हमें दोनों black salt और जो नॉर्मल हम घर में यूज़ करते हैं नमक, वो दोनों को हमें इक्वल क्वांटिटी में मिक्स करके लेना है। और यहाँ पर मैंने लिया है हरी मिर्च को पीस कर बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाकर हमें लेना है। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डालकर पीस सकते हैं, मैंने लहसुन नहीं डाला है, मैंने सिर्फ हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है। चलिए अब हम यहाँ पर ghiya देखते हैं। ghiya हमारा बहुत अच्छी तरह से उबल चुका है।
ये देखिए सॉफ्ट हो चुका है बहुत अच्छी तरह से। अब हमें इसे मैश करना है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, बस हमें इसे मैश करना है। थोड़े बड़े पीसेस हों, थोड़े छोटे पीसेस हों, मतलब थोड़े छोटे छोटे पीसेस ना इसमें होने चाहिए, जिससे कि हमारे रायते का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। ये देखिए इस तरीके से ना मैशर से आप इसको मैश कर लीजिए या हाथ से, जैसे भी आप कंफर्टेबल हों आप इसको उस तरह से मैश कर लीजिए, लेकिन पीसना नहीं है इसको। ये देखिए यहाँ पर मैंने सबको अच्छी तरह से मैश कर लिया है। आप देख रहे हैं थोड़े बड़े बड़े पीसेस भी आपको इसमें दिख रहे होंगे। बहुत इसी तरह से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चलिए इसे हम दही में डाल देते हैं। जो दही हमने फेंट कर रखी थी उसमें डाल देते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने जो हमने ghiya अभी मैश करा वो डाल दिया है और हरी मिर्च का जो हमने पेस्ट बना कर रखा हुआ था वो डाल देते हैं और फिर इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आता है इससे, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। इसके बाद मैंने जो जीरा था वो जीरा इसमें डाल दिया है। ये देखिए जीरे जीरे को मैंने जितना भुना था वो सारा डाल दिया है। आप इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आपको जब भी इस तरह का मन करे आप इसको बना सकते हैं। आप या आप ज़्यादा बनाकर एक कंटेनर में कर लीजिए, बनाकर रख लीजिए। ये देखिए मैंने सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अभी हमें इसमें नमक नहीं डालना है। नमक जब बिल्कुल खाने के लिए तैयार होते हैं तभी नमक डालना है, क्योंकि नमक डालने से क्या होता है, रायता खट्टा हो जाता है, बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाता है। इसलिए जब भी आप इसको सर्व करें ना, नमक हमेशा तभी डालें रायते में, उससे रायते का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। अब हम बिना तड़के के रायता एकदम परफेक्ट बने उसकी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट ली है, उसमें एक कोयले कोयला को गरम कर कर, बिल्कुल तेज़ गरम होना चाहिए कोयला, उसको गरम कर कर लिया है। यहाँ पर कोल को गरम करके लिया है और उस पर डाला है दो बूंद तेल। इससे ना और फिर इसको तुरंत ढक देना है हमने, थोड़ी देर नहीं लगानी है, तुरंत ढक दीजिए इसको, ताकि जो अंदर ना एक स्मोकीनेस आएगी रायते में, एक स्मोकीनेस आएगी, जो इसका जो धुआँ है वो अंदर इसमें ना रायते में घुल जाएगा और जो इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। मतलब रायते में एक स्मोकीनेस आएगी। आप बिना सब्जी के भी ना इस रायते के साथ दो रोटी एक्स्ट्रा ही खा जाएंगे, इतना बढ़िया लगता है ये रायता। और आप बिना रोटी सब्जी के भी इसको बहुत ऐसे ही पी जाएंगे, इतना tasty लगता है, खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फिर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। ये देखिए मैंने इसको करीब एक मिनट के लिए इस तरह से रखा। धुआं जब मैंने इसको हटाया, आपने देखा कि कितना सारा धुआं बाहर निकला। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि जो धुआं, जो स्मोकीनेस हमारे रायते में अच्छी तरह से सारे में घुल जाए। ये देखिए अभी बज रहे हैं ग्यारह, तो मैं इसमें अभी नमक नहीं डालूंगी क्योंकि हमारे घर पे खाना खाते हैं एक बजे, तो इसलिए मैं अभी इसमें नमक नहीं डालूंगी। बस थोड़ा सा एक कटोरी में करके टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें मिर्च भी डाली है। अगर मिर्च कम लगे, हरी मिर्च का थोड़ा लगे कि कम है, तो इसमें लाल मिर्च आप और ऐड कर सकते हैं, अपने हिसाब से तीखा आप रख सकते हैं इसमें।
ये देखिए, उतने ही में ही मैं नमक डाल रही हूँ जितने में मुझे टेस्ट करना है। बाकी को मैं मैं नमक नहीं डालूँगी, उसको मैं एज़ it is रख दूँगी। आप इसे रोटी, पराठा जैसे भी खाना चाहें खा सकते हैं, खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। ये देखिए, इसको यहाँ पर इसको ढककर इस तरह से रख देते हैं। आप इसे बनाइए, खाइए और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि कैसी लगी आपको recipe. वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।